मूवी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि मौसी बिन असर के मरने की वजह से मॉरिशस में यहूदी अब पूरी तरह से खत्म हो चुके हैं, क्योंकि वो मॉरिशियस के आखिरी यहूदी थे। फिर हम देखते हैं उनके अंतिम संस्कार में एक आदमी आता है जो एंटिक चीजों को अपने पास इकट्ठा करता है। वो मौसी बिन असर के घर में भी ऐसी चीजों को ढूंढता है तो उसे एक बॉक्स मिलता है, जिसे देखकर वो खुश हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि उस आदमी ने उस बॉक्स को खरीद लिया है और उसे अपनी शॉप पर रखा है, जहाँ पर उसका काम करने वाला एक आदमी मौजूद होता है। वो उस बॉक्स की तरफ अट्रैक्ट हो जाता है और ओपन कर देता है। तभी वहाँ मौजूद आईना बहुत ही खतरनाक तरीके से टूट जाता है और कमरे में मौजूद सारी चीजें आवाज करने लगती हैं, जिससे वो आदमी बहुत ज्यादा डर जाता है। तभी उस पर कोई अटैक कर देता है और उसे शटर पर बुरी तरह से पटक पटक कर मार देता है। तो इस केस की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए वहाँ पर पुलिस ऑफिसर यास पहुँचते हैं और शॉप के ओनर से पूछताछ करते हैं। तो वो बताता है कि उसने उस वर्कर से कई बार कॉल पर बात करने की कोशिश की, लेकिन उसने फोन नहीं उठाया। जब रियाज डेड बॉडी की कंडीशन देखते हैं तो उसकी कंडीशन बहुत ही अजीब होती है, बहुत ही बुरी तरह से उसकी बॉडी मुड़ी हुई होती है। फिर उसके बाद हमें सैम को दिखाया जाता है, जो इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से जॉय की कंपनी के न्यूक्लियर में टेक्निकल हेल्प देने के लिए मॉरिशस आया होता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि न्यूक्लियर की सुरक्षा की पूरी जिम्मेदारी सैम के ऊपर ही होती है, इसलिए उसने न्यूक्लियर के लिए बहुत ही अच्छी सिक्योरिटी लगाई हुई है, जिससे उसके बिना उसे कोई भी ना खोल सके। नेक्स्ट सीन में हमें सैम का घर दिखाया जाता है, जहाँ पर वो अपनी वाइफ Mahi के साथ अभी अभी मूव हुआ था। वो उससे उस जगह की पसंद आने के बारे में पूछता है तो वो बताती है कि उसे ये जगह पसंद आई है, इसलिए उसने घर को सजाया है। अगले दिन जब वो दोनों पार्क में वॉक के लिए जाते हैं तो उन्हें अपने डॉग के साथ मैलेट नाम के एक आदमी मिलते हैं, जो उनके घर से कुछ ही दूर पर रहते हैं। उसके बाद Mahi उसी शॉप पर पहुंचती है जहां पर वो एंटिक चीजें रखी हुई होती हैं। तो आसपास देखते समय उसकी नजर उसी बॉक्स पर जाती है जो उसे काफी पसंद आता है, इसलिए वो उसे खरीद लेती है। जब घर पर Mahi उस बॉक्स को खोलती है तो उसे उसके अंदर से एक अजीब सी बॉटल मिलती है जो खून से भरी हुई थी और साथ ही एक कपड़े का टुकड़ा मिलता है जिसके अंदर किसी के बाल रखे हुए होते हैं। तभी उसे एक स्विच जैसी एक लकड़ी का टुकड़ा दिखाई देता है। जब वो उसे निकाल लेती है तो उसके अंदर से एक आत्मा निकलती है जो Mahi के अंदर घुस जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जब Mahi बाथरूम में होती है तो उसे अपने पीछे किसी के होने का एहसास होता है, लेकिन वो जब मुड़ कर देखती है तो उसे वहाँ पर कोई भी नहीं दिखता। इस बात से वो घबरा जाती है और वापस से आईने की तरफ देखती है तो उसे एक लड़की का भूत दिखाई देता है जो कि बहुत ही डरावना दिख रहा था, लेकिन वो तुरंत ही गायब हो जाती है। इस वजह से Mahi डरते हुए शावर की तरफ पहुंचती है तो वहीं पर वो भूत उसका हाथ पकड़ लेती है, जिससे Mahi बुरी तरह से डर जाती है और घर के बाहर की तरफ भागती है, लेकिन वहाँ पर भी उसकी नौकरानी आ जाती है। जिसके बाद Mahi सैम के पास उसके ऑफिस में पहुंचती है और उसे सारी चीजें बताती है, लेकिन वो उसे समझाता है कि स्ट्रेस की वजह से तुम कई दिनों से सो नहीं पा रही हो, इसलिए तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है, तुम्हें आराम करना चाहिए। जब वो दोनों रात में सो रहे होते हैं उसी समय उनका चादर खुद ब खुद हट जाता है, जिससे सैम की नींद खुल जाती है और उससे घर पे ऊपर की तरफ पैरों की आवाज सुनाई देती है। तो उसे लगता है कि उसके घर में चोर घुस गया है, इसलिए वो चेक करने के लिए वहाँ पर पहुँचता है तो उसे वहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं देता। तभी लकड़ी कमज़ोर होने की वजह से वो नीचे गिर जाता है और उसे चोट लग जाती है। अगले दिन सैम फादर गैब्रियल को लेने के लिए एयरपोर्ट पहुँचता है। तो रास्ते में फादर को एहसास होता है कि सैम की लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, जिस वजह से वो परेशान है। इधर हम Mahi को देखते हैं जो कबर्ड से कपड़े निकाल रही होती है तो उसे अचानक से उसी लड़की का भूत दिखाई देता है, जिससे वो डर जाती है। जब सैम एयरपोर्ट से घर वापस आता है तो Mahi को पूरे घर में ढूंढता है, लेकिन वो उसे कहीं भी नहीं मिलती। तभी उसके पैरों के निशान से पता चलता है कि Mahi घर के ऊपर के हिस्से में गई है। जब सैम ऊपर पहुँचता है तो वो Mahi को वहाँ पर बेहोश देखता है और उसे उठाकर हॉस्पिटल ले जाता है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि फादर सैम को बताते हैं कि तुम्हारे साथ जो भी हो रहा है उसका रीजन कुछ और नहीं बल्कि वो बॉक्स है, जिसे dybbuk कहा जाता है। जिसके बाद फादर बताते हैं कि सोलहवीं शताब्दी में यहूदी एक स्पेल करते थे, जिसमें वो इंसान की आत्मा को उसकी बॉडी से अलग करके बॉक्स में बंद कर देते थे। तो आत्मा उस बॉक्स को खोलने वाले को ही पोजेस कर लेती है। हालाँकि मुझे इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि Mahi पोजेस है या फिर तुम्हारा ही घर हॉन्टेड है। ये सुनकर सैम उस बॉक्स को ही फेंक देने के लिए कहता है, लेकिन फादर उसे कहते हैं कि एक बार बॉक्स खुलने के बाद वो आत्मा आजाद हो जाती है, फिर उसे बॉक्स से कोई मतलब नहीं होता। इसलिए फादर सैम से कहते हैं कि बॉक्स में हिब्रू में कुछ लिखा हुआ है जिससे हमें कुछ पता चल सकता है। इसलिए सैम उस बॉक्स की फोटो को मॉरिशस के यूनिवर्सिटी में मेल करता है। तो वहाँ के प्रोफेसर फादर को बताते हैं कि इसमें जो भी लिखा है वो काफी कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए उनकी इनसे बचने में सिर्फ एक ही आदमी मदद कर सकता है जिसका नाम रबाई है। जिसके बाद सैम रबाई के पास पहुंचता है और इस बारे में सारी चीजें बताता है। तो वो कहते हैं कि dybbuk से निकली हुई आत्मा सिर्फ उसी के अंदर घुस सकती है जो या तो दिमागी रूप से बीमार हो या फिर उसका अपने शरीर और अपनी आत्मा से पूरी तरह से कनेक्शन ना हुआ हो। तभी सैम के पास उसकी वाइफ Mahi का कॉल आता है और वो उसे बताती है कि वो प्रेग्नेंट है। ये बात सुनकर सैम बहुत खुश होता है, लेकिन जब रबाई को पता चलता है तो वो घबरा जाता है। जब सैम घर पहुंचता है तो उसे Mahi देखकर बहुत खुश होती है, लेकिन सैम इस समय काफी ज्यादा परेशान होता है क्योंकि उसे पता चल गया था कि dybbuk ने उसके बच्चे को पोजेस कर लिया है। जिसके बाद सैम फादर को बताता है कि पहले तो रबाई ने यहाँ आने से मना कर दिया, लेकिन मेरे जिद करने पर उन्होंने मुझे अगले दिन बुलाया। लेकिन जब वो अगले दिन वहाँ पर पहुँचता है तो उसे पता चलता है कि रबाई मर चुके हैं। इस बात से सैम बहुत दुखी होता है क्योंकि अब उसके पास और कोई रास्ता नहीं बचा था। जिसके बाद सैम रबाई के बेटे मार्कस से मिलता है तो वो उसे बताता है कि dybbuk तब तक नहीं रुकता है जब तक वो सब कुछ बर्बाद न कर दे। तो सैम Mahi का अबॉर्शन करवाने के लिए कहता है, लेकिन इस बात के लिए मार्कस मना कर देता है क्योंकि इससे Mahi की जान को खतरा है और कहता है कि सबसे पहले हमें ये कंफर्म करना पड़ेगा कि Mahi के पेट में पलने वाला बच्चा लड़का है या लड़की, तभी हम आगे कुछ कर सकते हैं, इसलिए हमें तब तक वेट करना पड़ेगा। जिसके बाद मार्कस सैम को एक लॉकेट देता है और Mahi को रिफ्लेक्शन से बचाने के लिए कहता है। फिर सैम घर पहुंचता है तो वहां मौजूद आईनों को तोड़ देता है और उन्हें जमीन में गाड़ देता है। फिर जब dybbuk के बारे में वो ऑनलाइन सर्च कर रहा होता है, तभी वहाँ पर Mahi आ जाती है। इसी दौरान हम देखते हैं कि लैपटॉप में बनी हुई तस्वीर खुद ब खुद मूव होने लगती है, जो कि बहुत ही डरावनी सी दिख रही होती है। यहाँ पर Mahi Sam से आईनों को तोड़ने का रीजन पूछती है तो वो बताता है कि तुमने बाथरूम में आईने में कुछ देखा था, इसलिए मैंने घर से सारे आईनों को तोड़ दिया है। जिसके बाद एक्सोरिज्म की तैयारी में काफी टाइम निकल जाता है। फिर एक दिन जब Mahi और Sam पार्क में टहलने गए होते हैं तो वहाँ पर उन्हें वही मिलन की बेटी मिलती है जो अपनी डॉग को वहाँ घुमा रही होती है, जो कि Mahi को काफी पसंद करता था, लेकिन आज वो डॉग Mahi को देखकर भौंकने लगता है, जिससे Mahi डर जाती है। वो देखकर Sam Mahi को लेकर वहाँ से चला जाता है, लेकिन जाते समय Mahi उस डॉग को बहुत ही खतरनाक तरीके से घूर रही होती है, जिससे वो शांति से डर कर बैठ जाता है और ये देखकर मिलन की बेटी काफी हैरान हो जाती है। फिर रात में जब Sam की नींद खुलती है तो वो देखता है कि Mahi वहाँ पर नहीं है। वो उसे ढूंढते हुए घर के बाहर पहुँचता है, जहाँ पर वो देखता है कि Mahi चार दीवारी पर एक बैग लेकर घूम रही है, जो खून से भीगा होता है। उसके हाथ में Sam के ऑफिस का आईडी कार्ड भी है। ये देखकर वो बहुत डर जाता है और उसे आवाज लगाता है, लेकिन Mahi वहाँ से कूद कर उसे इग्नोर करके वहाँ से जाने लगती है तो Sam भी उसका पीछा करता है। तभी वहाँ पर मार्कस आ जाता है, जो Mahi से पूछता है कि तुम कौन हो, तो वो अपना नाम इब्राहिम बताती है और कहती है कि तुम्हें यहाँ पर नहीं आना चाहिए। लेकिन जब मार्कस उसके माथे पर अपना हाथ रखता है तो वो बेहोश हो जाती है और उसके हाथ में लिया हुआ बैग गिर जाता है, जिससे उसी डॉग का कटा हुआ सर निकलता है जो उन्हें सुबह पार्क में मिला था। फिर मार्कस एंटीक स्टोर पहुंचता है और ओनर से बुक के बारे में पूछता है जो dybbuk के साथ थी, तो वो बताता है कि मौसी के घर पर सारी किताबें रखी हैं, लेकिन मुझे सिर्फ एंटीक चीजों में इंटरेस्ट था, इसलिए मैं सिर्फ उस बॉक्स को लेकर आया था। जिसके बाद मार्कस मौसी के घर पहुंचता है और वो देखता है कि घर के आसपास मौजूद पक्षी बहुत ही अजीब तरह से बिहेव कर रहे हैं। जब वो घर के अंदर जा रहा होता है तो एक लड़का उसे रोकता है, लेकिन मार्कस उससे पैसे देकर मना लेता है। फिर जब वो बुक ढूंढ रहा होता है तो वहाँ पर उसे बहुत ही खतरनाक पैर दिखाई देते हैं, जो कि तुरंत ही गायब हो जाते हैं। जिसके बाद उसे किसी की चीख सुनाई देती है, इसलिए वो उस कमरे में पहुंचता है तो देखता है कि एक बहुत ही खतरनाक भूत उस लड़के को पटक पटक कर मार रहा है, जिसने मार्कस को दरवाजे पर रोका था। फिर वो भूत मार्कस पर भी अटैक करने की कोशिश कर देता है, लेकिन वो अपना होली लॉकेट निकाल कर उसको सामने कर देता है, जिससे वो डर कर भाग जाता है। फिर मार्कस को वो बुक मिल जाती है जिसे वो पढ़ता है, तो उसे अब्राहम इजरा की स्टोरी पता चलती है, जो एक नोरा नाम की लड़की से प्यार करता था, लेकिन उसके डैड एक कट्टर यहूदी थे जो मॉरिशस में रहने के लिए आए थे और एक बड़े व्यापारी थे। उन्होंने यहूदियों से तांत्रिक विद्या भी सीखी थी। इस दौरान नोरा प्रेग्नेंट हो गई थी और इब्राहिम अपने डैड से नोरा के बारे में बात करता है तो वो उसकी शादी नोरा से करने के लिए इनकार कर देते हैं और उसे घर में ही कैद कर देते हैं। उसके बाद किसी तरह से इब्राहिम नोरा को एक लेटर भेजता है जिसमें उसने लिखा था कि हमारी किस्मत में मिलना नहीं लिखा है, तुम मुझे हमेशा के लिए भूल जाओ। इस बात से नोरा बहुत ही ज्यादा दुखी होती है और वो सुसाइड कर लेती है। फिर जब इब्राहिम के द्वारा भेजा हुआ लेटर नोरा के डैड के हाथ लगता है तो वो बहुत गुस्सा हो जाते हैं और इब्राहिम अपनी डैड के साथ उसी गांव में पहुंचता है। तो सभी गांव वाले मिलकर उन दोनों को घेर लेते हैं और इब्राहिम को गाड़ी से निकालकर बहुत ही बुरी तरह से मारते हैं, जिससे उसकी हालत मरने से भी ज्यादा बदतर हो जाती है। इस वजह से इब्राहिम के डैड बहुत ज्यादा नाराज होते हैं और स्पेल करके उसकी आत्मा को उस बॉक्स में कैद कर देते हैं और उस पर ये कर्स लगा देते हैं कि जब यहाँ का आखिरी यहूदी मर जाएगा तो इस बॉक्स में मौजूद आत्मा आजाद हो जाएगी और वो उस आदमी को पोजेस करेगी जो पूरे मॉरिशस की जमीन और लोगों को खत्म कर देगा। जिसके बाद अब इब्राहिम के डैड बॉडी को समुद्र में एक लाइट हाउस के पास फेंक देते हैं और उसकी जगह पर एक नकली शरीर को दफना देते हैं जिससे लोगों को शक ना हो। यहाँ पर हमें पता चलता है कि मूवी की शुरुआत में Mahi को जिस लड़की की आत्मा दिख रही थी वो नोरा थी, जो Mahi को आगाह कर रही थी। हालांकि यहाँ पर ये बात जानकर मार्कस काफी परेशान हो जाता है कि Mahi मॉरिशस को कैसे खत्म कर सकती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सैम से मिलने के लिए पुलिस ऑफिसर रियाज उसके घर पे आते हैं तो उसे वहाँ पर मौजूद मैट बताती है कि Mahi की पायल का एक जोड़ा गायब हो गया है जिसे वो ढूंढ रही है। तो रियाज फिर उस पायल को देखता है क्योंकि उसका एक जोड़ा उसे एक जगह पर मिला था जहाँ पर मिलन के डॉग का कत्ल हुआ था। ये जानकर वो बहुत हैरान होता है और सैम के आने पर उससे सारी चीजें पूछता है, लेकिन उसके कुछ बताने से पहले ही फादर वहाँ पहुंचकर सैम को वहाँ से भेज देते हैं और रियाज को सारी बातें बताते हैं। तो वो पूछता है कि ये सब कैसे रोका जा सकता है। तभी वहाँ पर मार्कस पहुँच जाता है जो उन्हें बताता है कि ये सब रोकने के लिए हमें एक्सॉरिज्म करना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले बुक में लिखी हुई बातों की सच्चाई हमें जाननी पड़ेगी। हमें इब्राहिम की कब्र को खोदना पड़ेगा। जब रियाज और मार्कस कब्र को खोदते हैं तो उन्हें पता चलता है कि बुक में लिखी हुई बातें सच हैं। इधर सैम जब लैब में होता है तो उस पर कोई इलेक्ट्रिक शॉक से अटैक करता है जिससे वो बेहोश हो जाता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो कोई और नहीं बल्कि पुलिस ऑफिसर रियाज ही होता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सैम एक चेयर पे बंधा हुआ होता है और ये देखकर वो बहुत घबरा जाता है और वहाँ मौजूद सब लोगों से उसे खोलने के लिए कहता है। तभी मार्कस उसे बताता है कि इब्राहिम की आत्मा Mahi के अंदर नहीं बल्कि तुम्हारे अंदर है, क्योंकि इस आइलैंड की बर्बादी सिर्फ तुम ही कर सकते हो। ये जानकर सैम बहुत ज्यादा हैरान होता है। फिर मार्कस बताता है कि जिस दिन Mahi ने मिलन की डॉग को मारा उसी दिन इब्राहिम की आत्मा ने तुम्हें पोजेस कर लिया था, लेकिन तुम्हें इस चीज का एहसास भी नहीं हुआ। लेकिन जब मार्कस ने Mahi से उसकी पहचान पूछी थी तो सैम ने उसका जवाब दिया था, Mahi ने नहीं। यहाँ पर हमें पता चलता है कि dybbuk की आत्मा ने सबसे पहले Mahi के बच्चे को पोजेस किया, लेकिन उससे आइलैंड को खत्म करना था, इसलिए उसने सैम को पोजेस कर लिया, क्योंकि वो न्यूक्लियर हब का हेड था और कुछ बटन क्लिक करके ही वो पूरे आइलैंड को खत्म कर सकता था। लेकिन मार्कस इस बात से काफी परेशान होता है कि आत्मा दिमागी रूप से बीमार व्यक्ति को ही पोजेस कर सकती है या फिर बच्चे को। इसलिए मार्कस फादर से इस बारे में पूछता है तो वो बताते हैं कि बचपन में मार्कस को ये प्रॉब्लम थी, इसलिए हो सकता है कि Mahi के बीमार होने की वजह से उसे फिर से ये प्रॉब्लम हो गई हो। यहाँ पर हमें पता चलता है कि मूवी की शुरुआत में Mahi को जिस लड़की की आत्मा दिखी, फिर जब पता चला कि Mahi का बच्चा एक लड़का है तो ये बात कंफर्म हो गई कि सैम dybbuk की आत्मा से पोजेस है। जब मार्कस एक्सोरिज्म स्टार्ट करने वाला होता है तो सैम के अंदर से इब्राहिम की आवाज निकलती है कि मैं जब तक सब कुछ खत्म नहीं कर दूंगा तब तक मुझे कोई भी रोक नहीं सकता। फिर सैम पूरी तरह से एक डीमन में बदल जाता है। इसके बाद मार्कस Mahi और फादर से उन चीजों को उस dybbuk बॉक्स में डालने के लिए कहता है जो उन्हें सैम से जोड़ती हैं, क्योंकि बिना सैम की हेल्प से उसके अंदर से इब्राहिम को निकालना नामुमकिन होगा। तभी वहाँ पर यास मार्कस के कहे अनुसार दस यहूदी लोगों को लेकर आता है, जिन्हें मार्कस मंत्र बोलने के लिए कहता है और इस बीच में रुकने के लिए मना करता है। फिर मार्कस बाकी लोगों को कमरे से बाहर कर देता है, लेकिन Mahi को वहीं रोक लेता है। जब वहाँ पर वो लोग एक्सोरिज्म करने लगते हैं तो तेज हवाएं चलने लगती हैं और देखते ही देखते सैम खुद को चेयर से आजाद कर लेता है। तभी मार्कस के ऊपर एक बहुत बड़ा झूमर गिरने वाला होता है, लेकिन वो खुद को बचा लेता है, जिसके बाद सैम एक एक करके मौजूद सारे मंत्र पढ़ने वाले यहूदी लोगों को मारने लगता है। फिर सैम अचानक से मार्कस के पास पहुंचकर उसका भी गला दबाकर मारने की कोशिश करता है, तो वो अपने गले में पहना हुआ लॉकेट उसके माथे पर रख देता है, जिससे सैम बेहोश हो जाता है। यहाँ पर Mahi को लगता है कि वो ठीक हो गया है, इसलिए वो उसके पास पहुंचती है, लेकिन सैम अचानक खड़ा हो जाता है और उसका गला दबाने लगता है। जब वो उसके पेट में पलने वाले बच्चे को देखता है तो उसके अंदर मौजूद इब्राहिम को अपना प्यार नौरा याद आती है, जिसके बाद वो कमजोर पड़ जाता है। तभी मार्कस अपना एक्सोरिज्म पूरा कर लेता है, जिसके बाद इब्राहिम की आत्मा सैम से निकलकर वापस उस dybbuk के अंदर कैद हो जाती है और सैम पहले की तरह ही ठीक हो जाता है। फिर उसके बाद मार्कस रियाज के साथ उस dybbuk को उसी जगह पर फेंक देता है जहां पर इब्राहिम की डेड बॉडी को फेंका गया था और इसी के साथ ये मूवी यहाँ पर एंड हो जाती है।